हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। आज हम देखने जा रहे हैं एक खतरनाक chess ट्रिक। इससे हमारा अपोनेंट को हम सिर्फ आ, कुछ ही मूव्स में चेकमेट कर सकते हैं। तो बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जिस जिसने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को टच करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये जब खेला जाएगा जब हम वाइट पीसेस होंगे, हमें खेलना है डी फोर और हमारा अपोनेंट मोस्ट मोस्टली ये खेलेगा। ये बहुत पॉपुलर ओपनिंग है, बहुत मतलब बहुत जन खेलते हैं इस ओपनिंग को। तो हमें इस ई फोर को खेलना पड़ेगा। इसमें बहुत जन जो लालची होकर ये वो सोच रहे होंगे कि ये क्यों हमें फ्री पॉन दे रहा है, ऐसे सोचकर वो हमारा पॉन को मार लेंगे। तब हमें नाइट सी थ्री खेलकर उसका ई फोर पॉन को अटैक करना है और वो ज़रूर एन एफ सिक्स खेलेगा ताकि वो वो अपना पॉन को डिफेंड करे और वो एक पॉन अप हो। तो हमें इस पॉन को अटैक अब अटैक नहीं करना चाहिए, हमें सिर्फ इसे खेलने चाहिए। वो ज़रूर मारेगा मारेगा क्योंकि उसे एक फ्री पॉन मिल गया है। तब हमें इस क्वीन से मारना चाहिए। अब वो सोच रहा होगा कि ये बार बार फ्री पॉन क्यों दे रहा है, ये सोच के वो इस पॉन को भी मार लेगा। और अब हमें खेलना है बिशप ई थ्री, वो जो हमारा ओपोनेंट का क्वीन को अटैक करेगा। हाँ दोस्तों, इस पोजीशन में बहुत से जन ये खेलेंगे क्योंकि वो हमारे ये ये पॉन को अटैक कर रहे हैं। इसे क्या पॉन है, ये बी टू पॉन को अटैक कर रहे हैं। अब हम बी थ्री भी नहीं खेल सकते क्योंकि वो रानी से हमारा नाइट को मार ले, हमारा नाइट को मार लेगा। इसलिए हमें अब लॉन्ग कैसल करना ज़रूरी है।
तब हमारा अपोनेंट अब भी लालची होकर ये खेलेगा। हाँ आप देख सकते हो आप कि हम वो हमारा क्वीन को अटैक कर रहा है। हम हमा, हमारे क्वीन से उसका बिशप को नहीं मार सकते क्योंकि वो नाइट से और क्वीन से डिफेंडेड है। और जब हम क्वीन को मूव करेंगे हमारा रुक मर रहा है। वो ये सोच के वो ज़रूर यही खेलेगा। तब हमें हमारा क्वीन को नहीं बचाना है। हाँ दोस्तों, हम अब हमारा क्वीन को हम हमें नहीं बचाना है, हमें सिर्फ ये खेलना है। तब वो बहुत लालची होकर हमारा क्वीन को मार देगा और हम उनके पॉन को मारेंगे। और ये था चेकमेट। अब इस पोजीशन पे जब हम नाइट बी फाइव खेलेंगे, बहुत जन ये नहीं खेलेंगे क्योंकि उन्हें पता चल जाएगा कि नेक्स्ट अगली मूव में हम, हमारा ओपोनेंट हमें चेकमेट दे रहा है, इसलिए वो इसे खेलेगा। जब वो वो इसे मार देंगे तब वो किंग ई सेवन खेलेगा। इस, इसे सोच के, इसे सोच के वो ऐसे खेलेगा। तब हमें हमें मारने लेना है। तब वो कि जब वो किंग ई सेवन खेलेगा, वो सिर्फ एक मूव है, सिर्फ एक ही एक मूव है, वो फोर्स्ड मूव है। King E seven forced move है, तो हमें इस पॉन को मार लेना चाहिए। यहाँ पर हमारा ओपोनेंट सोच रहा होगा क्या है भाई, ये इतना क्वीन क्यों सैक्रिफाइस कर रहा है। तो वो लालची होकर ज़रूर इस क्वीन को मार लेगा और हमें देना है queen bishop C five checkmate. अब हम देखेंगे वेरिएशन नंबर थ्री। जब इस पोजीशन पे जब हमारा अपोनेंट नाइट ए सिक्स खेलेगा, सी सेवन पॉन को प्रोटेक्ट कर, करेगा, तब हमें क्या खेलना है आपको पता है, हमें क्वीन इंटू बी सेवन खेलना है और इसके साथ हम ओ, उनका रुक को अटैक कर रहे हैं, तो वो जल इसे खेलेगा क्योंकि जब हम इसे मार लेंगे वो भी हमारा नाइट को मार लेगा। तब हमें उसकी नाइट को नहीं मारना चाहिए, हमें उसका रुक को मार लेना है। जब वो वापस मारेगा, हम knight into C seven checkmate देंगे। अब आप हम हम देखेंगे हमारा ओपोनेंट समझदार है और वो इसे नहीं बल्कि इसे खेलेगा। तब हमें कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ़ उसका रुख को मार लेना है। और जब वो वापस मारेगा, हम क्वीन से नाइट को मार लेंगे और इस इस पोजीशन से हम एक, हम दो पीस एक्स्ट्रा अप हैं तो इस गेम को हम आराम से जीत सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था बहुत खतरनाक chess ट्रिक। तो इसलिए एक लाइक तो बनता है। तो मैं आपको कल की वीडियो में मिलता हूँ। बाय बाय दोस्तों, आज के लिए ये काफ़ी है। अरे यार, मैं ऐसा कहीं नहीं कह रहा था कि इसे मार लेना चाहिए, मैं आपको शॉक देना चाहिए था, था। जब हमें मार लेना है तब जब वो वापस मारेगा हमें इसे खेलना है, ठीक है ना। जब वो वापस यहाँ चलेगा तब हमें इसे खेलना है। तो ये था chess ट्रिक। तो बाय बाय गाइस, मैं आपको अगली वीडियो में मिलता हूँ। उस तक बाय बाय, अगली वीडियो तक बाय बाय गाइस।